मैम, आपको पता है कि आम आदमी पार्टी ना तो लालची है, ना ही ये किसी टिकट्स को सेल करते हैं, ना ही ये किसी से फंडिंग करवाते हैं, तो ये तो सिर्फ काम करना जानते हैं। मैम देखो, सबसे पहले तो जहाँ मैं बैठा हूँ यही मेरी जन्मभूमि है। जन्म ही मेरा चौबीस सेक्टर में हुआ है और मेरे फादर साहब चंडीगढ़ पुलिस से रिटायर्ड हुए हैं, तो वो यहाँ पर पुल-, अ, पुलिस डिपार्टमेंट में रह के गए हैं। तो पहले पुलिस कॉलोनी होती थी यहाँ पर, तो उस टाइम से हम यहाँ रहते हैं। तो एक तो पहले मेरा जन्म यहाँ हो गया, दूसरा मैं सेक्टर पंद्रह का पक्का निवासी हूँ। जब हमने देखा कि सारे पॉलिटिकल पार्टीज के पीछे एक चीज़ लगती थी कि भाई ये तो सिर्फ गुंडे मवालियों की पार्टियां हो गई हैं।
नमस्कार, मैं हूं अवनी चौधरी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. जैसे कि आप सभी को पता ही होगा, चंडीगढ़ में नगर निगम इलेक्शंस का दौर शुरू हो चुका है। तो वहीं इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 12 में, जिसके अंदर सेक्टर 15, सेक्टर 16, सेक्टर 17 और सेक्टर 24 आते हैं। आज आपकी हम मुलाकात करवाएंगे आप पार्टी के उम्मीदवार संदीप जी से, उनका क्या कुछ कहना है और किन-किन मुद्दों पर लेकर वो मैदान में उतरे हैं। चलिए, अ, संदीप जी, पहले तो आपको बहुत-बहुत मुबारक हो कि आपको आप पार्टी की ओर से टिकट मिला है।
नमस्कार जी, सबसे पहले तो मैं Arth Parkash TV का thank you करना चाहता हूं कि उन्होंने टाइम निकाला और वो हमारे वार्ड में आए और हमारे वार्ड में जो पिछले दस साल से bjp के द्वारा प्रॉब्लम्स क्रिएट की गई हैं उसको आज आपने संज्ञान लिया।
आ, आपने आप पार्टी को ही चुनाव क्यों किया सर?
एक्चुअली पहले मैं भी नॉन पॉलिटिकल फैमिली से आता हूं, तो जब हमने देखा कि सारे पॉलिटिकल पार्टीज के पीछे एक चीज़ लगती थी कि भाई ये तो सिर्फ गुंडे मवालियों की पार्टियां हो गई हैं, तो उस टाइम पे अरविंद जी ने इंडिया अगेंस्ट करप्शंस और लोकपाल बिल के लिए दो हज़ार ग्यारह में मुद्दा उठाया था दिल्ली के अंदर। तो हम उस टाइम पे अरविंद जी के साथ जुड़े थे इंडिया अगेंस्ट करप्शंस के टाइम पे। और फिर उसके बाद जब आ, आगे इन्होंने पार्टियों ने, bjp ने ये उनको चैलेंज किया कि अगर आपने कुछ मुद्दे उठाने हैं तो आप होते कौन हो, आपको अगर पार्लियामेंट में आना है तो पहले आपको जीत के आना पड़ेगा, आप लोगों के पास जाओ, उनसे वोट मांगो, जीतो, फिर आप पार्लियामेंट में असेंबलीज में मुद्दे उठाओ। तो उसी लिए फिर हम आम आदमी पार्टी की स्थापना की गई। डे वन से हम आम आदमी पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि ये एक ऐसी पार्टी है जो क्रांतिकारी पार्टी है और इसके अंदर अपने वर्करों को उन पर भरोसा जता के उन्हीं को मैदान में उतारा जाता है। अभी आम आदमी पार्टी ने चंडीगढ़ में पैंतीस उम्मीदवार उतारे हैं जो पार्टी के बहुत ही स-, अ, समझे हुए, समझदार और दृढ़ सिपाही हैं, जो पार्टी के साथ कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े होते हैं।
आप किन किन मुद्दों को लेकर इस बार मैदान में उतरे हैं?
मैम, आम आदमी पार्टी जो है वो कोई वादे नहीं करती है, वो गारंटी देती है। तो सबसे पहली गारंटी जो हमने चंडीगढ़ में दी है कि डब्ल्यू एच ओ बोलता है के अकॉर्डिंग हमें बीस हज़ार लीटर पर फैमिली को पानी चाहिए, तो वो पानी हम हर फैमिली पर को निःशुल्क पहुंचाएंगे, जो उनका हक बनता है। अब यहाँ पर ये पार्टियाँ मुद्दा उठा देती हैं कि जी ये तो मुफ्तखोर बनाते जा रहे हैं। आप मुझे एक बात बताइए, एक मेहनत कश इंसान सुबह पानी का गिलास पीता है, रात को खाना खाने के बाद पानी का गिलास पीता है, उसके बाद वो उसका बिल देता है, जीएसटी पे करता है, उसके बाद भी वो फैसिलिटीज़ नहीं ले सकता। और एक लीडर आता है, वो पाँच साल के लिए बनता है, सारी उम्र के लिए पेंशन लगवा लेता है। उसके घर का जो चार हज़ार यूनिट पानी बिजली का बिल है वो माफ़ होता है, पानी उसका माफ़ होता है। आज के टाइम में आप खुद भी फ़ोन यूज़ करते हो तो प्लान आते हैं थ्री नाइन्टी नाइन का, four ninety nine, seven ninety nine, तो उनको पंद्रह हज़ार रुपये फिर फ्री किया जाता है कि उनका मोबाइल एक्सपेंसेस इतना है। तो जब अगर लीडर सारी चीज़ें ये अवेल कर सकते हैं, उन जो टैक्स पेयर हैं उनके पैसों पे ऐश कर सकते हैं, तो अगर हम इस चीज़ को कहते हैं कि जो पैसा वो टैक्स के थ्रू दे रहे हैं हम उसी पैसे के थ्रू उनको फैसिलिटीज़ देना चाहते हैं, तो इसमें मुफ्तखोर वाली कौन सी बात होगी? ये तो bjp की मनगढ़ंत कहानियाँ हैं जो वो लोगों में थोपना चाहते हैं, जबकि उन्होंने यहाँ पर किया कुछ नहीं। अब आपको पता है कि आज के टाइम में वार्ड चेंजेस हुए। अब हमारे वार्ड नंबर 12 में तीन काउंसलर आते हैं। पंद्रह सेक्टर की जो काउंसलर है वो श्रीमती राजबाला मलिक जी हैं। अगर 24 सेक्टर की हम बात करते हैं तो यहाँ पे सुनीता धवन जी हैं, और अगर 16 सेक्टर की हम बात करते हैं, सतारह की बात करते हैं तो श्री रविकांत जी हैं। तीनों bjp से हैं। तीनों ने इतनी ज़्यादा मेहनत की है, इतनी ज़्यादा मेहनत की है कि चंडीगढ़ जो हमारा दो नंबर पे होता था स्मार्ट सिटी में, अब वो छियासठवें नंबर पर आ गया है। अगर थोड़े दिन इनको और मेहनत करने के लिए अगर आप बोल देते हैं या इनके साथ कंधे इनका साथ देते हैं, तो मुझे लगता है कि ये चंडीगढ़ का namo निशान देश के नक्शे से मिटा देंगे। चंडीगढ़ एक ऐसी सिटी है कि जिसका एग्जाम्पल पहले दिया जाता था कि सिटी ब्यूटीफुल है, पीस लाइफ है, अच्छी हेल्थ है, एजुकेशन अच्छा है। आज के टाइम में क्या बोला जाता है कि भाई चंडीगढ़ में अगर जाओगे तो आपको एयर पोल्यूशन से जूझना पड़ेगा, जगह जगह कूड़े के ढेर मिलेंगे। अगर आप अठतीस साइड की साइड जाते हो तो वहाँ से कूड़े के ढेरों से जो स्मेल आती है पूरे चंडीगढ़ के अंदर, तो आधों को तो मुझे लगता है हर तीसरे आदमी को अस्थमा होने लग गया है।
तो आप जनता के लिए ऐसे क्या कार्य करेंगे जो जनता आपको वोट दे?
जनता के लिए देखो, सबसे पहली बात तो लेडीज़ के लिए हम हम क्या करने जा रहे हैं, आज तीसरी गारंटी लॉन्च की है कि सबसे पहले हम अपनी बहू बेटियों को सुरक्षा प्रदान करने जा रहे हैं। आज के टाइम में डे नाइट ड्यूटीज़ होती हैं, प्राइवेट सेक्टर्स भी हैं जहाँ पर वो नाइट शिफ्ट्स भी करती हैं। तो पूरे के पूरे चंडीगढ़ को, हर एक वार्ड को हम मेयर अपना बनाएंगे। मेयर बनाते ही एमसी अपने खर्चे पर सारे चंडीगढ़ में सीसीटीवी कैमरेज लगाएगा, ताकि हमारी किसी भी बच्ची को, बेटी को, बहू को या माताओं को, बहनों को कभी भी निशु बेचिंत होकर वो अपने घर पर आ सकती हैं और जब वो अपने ऑफिशियल वर्क से या अपने पर्सनल वर्क से बाहर जाना चाहती हैं तो भी जा सकती हैं। पहले तो हम उनकी सेफ्टी की बात कर रहे हैं जो उनको हम देंगे। दूसरी जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, अगर हम सेक्टर फिफ्टीन की बात करते हैं, सिक्सटीन की बात करते हैं, तो वहाँ पर कुछ बहुत ज़्यादा ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनके बच्चे फ़ौरन बैठे हुए हैं। तो उनकी सेफ्टी के लिए, उनकी सिक्योरिटी के लिए हम पुलिस बीट के साथ मिलकर, साथ में कॉरपोरेशन की तरफ से उनके घरों में विजिट होएंगी, उनके डेटा मेंटेन किए जाएंगे कि उनके हेल्थ के लिए हम मोहल्ला क्लिनिक लेके आएंगे और जो आसपास भी बच, बच्चे रहते हैं उनकी हेल्थ के लिए, उनकी एजुकेशंस के लिए वो जो हम स्कूल्स में अपडेशंस करवाएंगे, उनकी एडमिशन्स करवाएंगे। अभी एक आपने सुना होगा कि ईडब्ल्यूएस में बच्चों की एडमिशन्स होती हैं, तो ये एक बड़ी रोचक सी कहानी है कि ईडब्ल्यूएस को ये कहते हैं कि आठ लाख तक जिसकी सोर्स ऑफ इनकम है वो ईडब्ल्यूएस में आता है। जबकि जब आप स्कूलों में एडमिशन कराने जाते हैं तो आपको कहते हैं जी अगर आप एक लाख बीस हज़ार से ऊपर कमाते हो तो आपको ईडब्ल्यूएस में नहीं माना जा सकता। जो एसडीएम है उसके पास पावर है कि वो लिख कर दे सकता है कि ये इसका जो सोर्स ऑफ इनकम है ये कम है, इसके जो बच्चों को हम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में एडमिशन करवा सकते हैं। पर कितने स्कूलों में जो नॉर्मल इंसान है उनके बच्चों को एडमिशन दी जाती है? किसी को नहीं दी जाती। या तो वो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं या सीनियर ऑफिसर्स हैं जिनके बच्चों को वो ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट देते हैं, उनके बच्चों को एडमिशन मिल जाती हैं, जो नॉर्मल पब्लिक में किसी को नहीं दी जाती है। मेडिकल अगर हेल्थ की बात हम करते हैं, आप दिल्ली में देखो एमसीडी ने जो स्कूल बनाए हैं उनके क्या हालत हैं, और जो आ, दिल्ली गवर्नमेंट ने जो स्कूल बनाए हैं वो आपके जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उनसे भी बेटर क्वालिटी के बनाए हैं। अगर हेल्थ की बात करते हैं तो हॉस्पिटल्स में आप जाके देख सकते हो कि एमसीडी के जो हॉस्पिटल्स हैं वो कैसे हैं और दिल्ली गवर्नमेंट के कैसे हैं।
अच्छा सर, आपने कहा है कि चंडीगढ़ दूसरे स्थान से छियासठवें स्थान पर आ गया है, तो आप ऐसा क्या करेंगे, क्या प्रोसेस रहेगा आपका कि चंडीगढ़ वापस अपनी जगह पर आ सके?
मैम आपको पता है कि आम आदमी पार्टी ना तो लालची है, ना ही ये किसी टिकट्स को सेल करते हैं, ना ही ये किसी से फंडिंग करवाते हैं। तो ये तो सिर्फ काम करना जानते हैं, ना ही इनको बिजनेस करने आते हैं। सिर्फ लोगों के साथ खड़ा होके, कंधे के साथ कंधा मिला के उनकी फैसिलिटीज़ के लिए, उनकी ज़रूरतों के लिए उनको काम करना आता है। दिल्ली की गुड गवर्नेंस आपको पता है कि पूरे ऑल ऑफ वर्ल्ड में ये माना जाता है और सारे इस चीज़ पे को हाँ भी करते हैं कि जो दिल्ली की गवर्नेंस है वो और कहीं पर नहीं है।
तो गवर्नेंस जिसको चलानी आ गई, जिसको अपना वार्ड चलाना आ गया या जिसको अपनी स्टेट चलानी आ गई, तो नेचुरल है कि वो लोगों के लिए ही खड़े हैं और लोगों के काम ही करेंगे। तो हम जो चंडीगढ़ में अपने मुद्दे लेके आ रहे हैं, अगर आप सिर्फ नंबर बारह, वार्ड नंबर बारह की करो तो उसमें जो हमारे मेन मुद्दे हैं वो सबसे पहले तो जो चौबीस सेक्टर में हम बैठे हुए हैं, यहाँ पर कोई भी कम्युनिटी सेंटर नहीं है ना, तो जो इसलिए सभी को क्या है कि भवन बुक करने पड़ते हैं, उसके लिए कई बार बुकिंग मिलती है नहीं मिलती है, बच्चे का बर्थडे है, कोई छोटी ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं है। तो सबसे पहले चौबीस सेक्टर में जो यहाँ पे पुराना हमारा रामलीला ग्राउंड है, यहाँ पर हम एक प्रोजेक्ट लेके आएंगे जिसमें कम्युनिटी सेंटर पास करवाएंगे यहाँ के लिए। दूसरी हम जो मुद्दे लेके आ रहे हैं चौबीस सेक्टर की बात करें तो ढाई मरले के चीप हाउसेज हैं यहाँ पर, इनके ऊपर हाउस टैक्स लगा हुआ है, जबकि हाउस टैक्स जो है वो पाँच मरले से ऊपर के घरों पर लगना चाहिए, तो वो इमीडिएटली वे ऑफ करवाएंगे। जितने सरकारी हो, हाउसेज बने हुए हैं, कहने को तो रेनोवेशंस हैं इनकी, पर जो घरों में रह रहे हैं वो ऐसी ज़िंदगी जी रहे हैं कि पता नहीं किस टाइम पर छत गिर जाए या कोई और बड़ी मिसहैपनिंग हो जाए। तो जो इनका रेनोवेशंस का काम है वो भी हम अच्छा करवा के देंगे। जो अभी किताबों में काम हो रहे हैं वो किताबों में नहीं, वो प्रैक्टिकली काम करके करने पड़ेंगे इनको। उसके साथ ही जो नेक्स्ट हमने किया है कि यहाँ पर एक अभी जो हमने मोहल्ला क्लिनिक शुरू करेंगे, जो मैंने आपको अभी बताया है कि जो सीनियर सिटीजन्स हैं हमारे, लेडीज़ हैं, उनको अपने वार्ड से बाहर ना जाना पड़े, वो यहीं की यहीं अपने सारे ट्रीटमेंट करा ले, टेस्ट उनके यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। उस
सर, जनता का कहना है कि जैसे ही चुनावी दौर शुरू होता है तो जो अलग-अलग पार्टी के नेता हैं, उम्मीदवार हैं, वो आते हैं और आश्वासन भी देते हैं, कई वादे भी करते हैं, लेकिन जैसे ही वो सत्ता में आ जाते हैं उसके बाद वो फ़ोन तक उठाना पसंद नहीं करते हैं। तो उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैम देखो, सबसे पहले तो जहाँ मैं बैठा हूँ यही मेरी जन्मभूमि है। जन्म ही मेरा चौबीस सेक्टर में हुआ है और मेरे फादर साहब चंडीगढ़ पुलिस से रिटायर्ड हुए हैं, तो वो यहाँ पर पुलिस डिपार्टमेंट में रह के गए हैं। तो पहले पुलिस कॉलोनी होती थी यहाँ पर, तो उस टाइम से हम यहाँ रहते हैं। तो एक तो पहले मेरा जन्म यहाँ हो गया, दूसरा मैं सेक्टर पंद्रह का पक्का निवासी हूँ, बारह सौ इक्यासी नंबर मेरा घर का है सेक्टर पंद्रह बी में। तीसरी चीज़, मेरा बच्चा बेटा जो है वो यहाँ पर प्रोफेशनल क्रिकेट कोचिंग ले रहा है एसडी स्कूल में। तो मुझे तो नहीं लगता कि जो ये कहते हैं कि फ़ोन नहीं उठाएंगे या अप्रोचेबल नहीं है या कुछ ऐसा है, तो ये जो आ, राजा का बेटा मंत्री जो bjp चला रही है, वो हो सकता है कि वो फ़ोन किसी के ना उठाएं, पर एक जो आम कार्यकर्ता से पार्टी ने भरोसा करके उसको आगे लेके आए हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो किसी का फ़ोन ना उठाए।
अच्छा, अगर बात की जाए bjp पार्टी की तो किसान आंदोलन से कहीं ना कहीं उनकी छवि पर असर देखने को मिला है, और अगर वहीं बात की जाए congress पार्टी की तो इस बार इतने फेरबदल हुए हैं तो उससे कहीं ना कहीं उनके ऊपर भी प्रभाव पड़ा है, तो इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
मैम bjp को तो मैं यही कहूँगा कि वो तो किसानों की हथियार ही है।
अब यहाँ पे हथियारी को अब कैसे लेंगे? आज वो कहते हैं कि जी हम एक साल के बाद हमने गलती कर दी, हम आपको समझा नहीं पाए और हम कानून वापस ले रहे हैं। जब आपको पता है कि आप किसी को भी, अगर आप bjp के किसी लीडर को कहो कि आप जहर खाओ और वो कहे जी मैं नहीं खाना चाहता, तो आप उसके बाद उस जहर को साइड पे रख देते हो और फिर आप उसको कह देते हो कि भाई हमारी गलती ये होगी कि हम इसको जहर तरीके से दे नहीं पाए, तो क्या इसके लिए bjp को सभी से माफ़ी नहीं मांगनी चाहिए? 719 किसान शहीद होने के बाद उनको समझ आ रही है कि उन्होंने गलती की है। जब जीएसटी लेके आए तो उसमें भी इतने फेरबदल किए इन्होंने, तब इनको पता लगा कि हम प्रॉपर इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए हैं। तो काम ही कोई ये ढंग का नहीं कर पा रहे हैं, तो किस वजह, किस मुद्दे को लेकर ये लोगों के बीच में जाएंगे, किस मुद्दे को लेकर ये उनसे वोट मांगेंगे? इन्होंने कहा कि हमने कानून वापस ले लिए, तो क्या किसान हटे? नहीं हटे, क्योंकि किसानों का मुद्दा एमएसपी पर है। वो कहते हैं एमएसपी को लीगल करो, और ये वो कर नहीं रहे हैं। उस पर एक्ट बनाओ, ये बना नहीं रहे हैं।
अगर बात की जाए आप पार्टी की, तो चंडीगढ़ के नगर निगम में आप पार्टी पहली बार उतरी है, तो आप किस तरीके से इसको आगे बढ़ाएंगे, किस तरीके से लोगों का विश्वास इस पर अ, बढ़ाएंगे?
मैम देखिए, आम आदमी पार्टी वैसे तो काफ़ी पुरानी पार्टी है, 2012 से यहाँ पर, आ, आपको पता है कि 2014 में भी हमने लोकसभा इलेक्शन लड़ा था और उस टाइम भी लोगों का इतना प्यार हमें मिला था। जब हम पहली बार इलेक्शन लड़े तो गुलपनाग जी को 1,08,000 वोट आई थी। और अब इसमें जो श्री प्रदीप छाबड़ा जी हैं, हमारे को कन्वीनर है पार्टी में, प्रेम गर्ग जी हमारे कन्वीनर हैं, चंद्रमुखी शर्मा जी हमारे जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन कैंपेन के चेयरमैन हैं। तो इस बार जब वो एक मुद्दा बनाया गया कि आम आदमी पार्टी को 35 की 35 सीटों पे लड़ना चाहिए, तो arvindkejriwal जी ने उसको उसी टाइम हरी झंडी दी कि हाँ अब टाइम है चेंज का। अगर आज हम नहीं चेंज हुए तो पिछले 10 साल से जो ये हमारे साथ जातियां करते आ रहे हैं, आपने देखा है अभी ये आ, पानी के बिल में कूड़े के चार्जेस लगा के भेज दे रहे हैं, जबकि एक पहले इन्होंने उन लोगों को उनका रोजगार छीन लिया जो हमारे घरों में सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये के हिसाब से कूड़ा घरों से लेके जाते थे। अब इन्होंने अपनी गाड़ियां चला दी। अब उसका भी एक कमिश्नर साहब जाते आते बता के गए थे कि भाई जो इनके काउंसलर हैं वो कमिश्नर से भी ऊपर हो गए हैं, वो उनकी भी नहीं सुनते, मेयर भी नहीं किसी की सुनता। तो वहाँ पर भी सुन, आपको पता लगा होगा कि जो ड्राइवरों को रखा है उसमें भी घोटाला किया इन्होंने। bjp सिर्फ अपनी जेब भरने के सिवाय किसी का कोई काम नहीं कर सकती।
तो आप अपने वोट वासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं अपने वार्डवासियों को एक ही संदेश देना चाहूँगा कि आपके पास आएंगे, congress भी आएगी, मरा हुआ सांप जो बीजे bjp अब अपने गले में लेके घूम रही है कि उन्होंने पहले तो उनसे उनका हिसाब मांगा जाए, जो 719 हमारे किसान शहीद हुए हैं, कि उनके लिए उन्होंने क्या किया। अभी तक ये श्रद्धांजलि तक नहीं दे पाए किसी को, ना ही उन परिवारों को कंपनसेट कर पाए हैं। अपनी गलतियां मानी है वो भी आधे तौर पे कि ठीक है जी हमसे हम समझा नहीं पाए। अरे तुम क्यों बोलते हो समझा नहीं पाए? तुम बोलो हमने गलती की, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं। इनको अपनी गलती मानने में भी परहेज हो रहा है। तो जो अपनी गलती तक नहीं मान रहे हैं वो लोगों के लिए क्या करेंगे? अब जो इनके काउंसलर, अभी इन्होंने जो bjp के काउंसलर्स को इन्होंने बनाने के लिए टिकट दी है, अब वो लोग जनता के बीच में कैसे आए? क्योंकि इनके जो पहले काउंसलर जिन पे भरोसा करके जनता ने बनाया था, उन्होंने तो आज तक कभी चार चार पाँच पाँच साल हो गए हैं उनको, अब तो पीरियड ही पूरा हो गया, पाँच साल आप लगा के चलो तो पाँच साल के अंदर इन्होंने एक बार भी अपने वार्ड को विजिट नहीं किया। ये सारे बैठे हैं, पूछो किसी के से आगे कभी इन्होंने कोई पूछा होगी आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, या आप ऊपर एक मैं कहूँगा कैमरामैन को कोई ऊपर वो खंबे को दिखाएं, तीन साल से ये पोल लगा हुआ है, आज तक इस पर लाइटें नहीं लगी हैं। तो अगर ये एक पोल पर लाइट नहीं लगा सके, लाइटें चला नहीं सके, कूड़े के ढेर उठवा नहीं सके, लोगों को पानी की सुविधा दे नहीं सके, तो फिर क्या किस इनको तो मुझे लगता नहीं है कि लोगों के पास आके वोट भी मांगनी चाहिए।
जैसे कि आपने सुना होगा, संदीप दहिया जी का कहना है कि जो अनेक पार्टी है, bjp पार्टी स्पेशली जो अभी थी इस बार, आ, उनको कोई वोट मारने का हक नहीं है क्योंकि उन्होंने कोई भी वार्ड में काम नहीं कराया है। और इसी के साथ उनका कहना है कि आप पार्टी पर पूर्ण तरीके से भरोसा जताइए, वो आपके सारे कार्य भी कराएगी। और एक स्पेशल बात ये है, उनका कहना है कि महिला और बेटियों के लिए जो अपनी इवनिंग शिफ्ट करती हैं, जो रात को आती हैं, वो कैमरे की सुविधा भी कराएंगे और अपने वादों को पूर्ण तरह से निभाएंगे। ऐसी कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बनी रही Arth Parkash TV पर। मैं अवनी चौधरी, Arth Parkash TV से।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।